नमस्कार, एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। और मैं हमेशा कहती हूँ जब भी इस तरीके की वीडियो बनाती हूँ कि जब तक कुछ महंगी बीमारियां कुछ महंगे लोगों को नहीं होती हैं, उन बीमारियों के बारे में आम जनता को पता नहीं चलता है। इसी तरह की बीमारी आज हम डिस्कस करने वाले हैं जो कि Karan Johar को हुई है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा चर्चा में है। शायद आप में से या मुझे हो या आपको हो, आप में से किसी एक को हो, उसे पता ही ना हो कि इस तरीके का डिसऑर्डर वो फेस कर रहा है। इस डिसऑर्डर को कहा जाता है बॉडी dysmorphia डिसऑर्डर या रोग। ठीक है, ये एक आपका मेंटली डिसऑर्डर होता है जहां पर आपको अपने खुद का शरीर पसंद ही नहीं आता है। ठीक है, तो इसी पर आज हम डिटेल एनालिसिस करेंगे कि ये कैसा रोग है, कैसे पता चलता है कि मैं इस बीमारी से जूझ रहा हूं या फिर मुझे ये डिसऑर्डर है, और कैसे इसका निदान किया जा सकता है। मेरा नाम है प्राची मिश्रा और sanskriti ias के इस प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। चलिए शुरू कर लेते हैं आज की क्लास, लेकिन इससे पहले आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना। सूचना क्या है कि हमारा यूपीएससी और पीसीएस का बैच लॉन्च हो रहा है, जिसमें आपको 75% तक का डिस्काउंट दिया जा रहा है। ये जो ऑफर है वो 5 से 12 जुलाई तक वैलिड रहेगा, तो जो भी बच्चे इसमें एनरोलमेंट पाना चाहते हैं पा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आप देखोगे ये कोर्सेज हैं जिन पर आपको 75% का डिस्काउंट मिलेगा। यहाँ पर ये सारे टीचर्स हैं जो आपको इसमें गाइड करने वाले हैं। ठीक है, तो आप अधिक जानकारी के लिए हमारा नंबर और वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं। चलिए शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं भाई आज की न्यूज़ क्या है। न्यूज़ है Karan Johar acknowledges body dysmorphia admits to self body shaming. ठीक है, ये एक तरीके का डिसऑर्डर होता है, जैसे मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया कि यहाँ पर आपको ये लगता है कि आपका जो बॉडी है, यानी कि मैं अपनी बॉडी को लेकर के अनकंफर्टेबल रहूं 24/7। और आप सोचो अगर आपकी माइंड में ये 24/7 चलता रहे कि मैं अच्छा ही नहीं हूं, तो उस इंसान की लाइफ कैसी होगी। ठीक है, अगर आप सच में किसी इस तरीके के पेशेंट को जानते हो या आसपास आपने देखा है तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना, क्योंकि ये एक ऐसा डिसऑर्डर है जहां पर आपको आप खुद ही पसंद नहीं आ रहे हो। इस स्थिति में कई बार जो लोग हैं वो सुसाइड तक कर लेते हैं क्योंकि उनको अपनी बॉडी पसंद नहीं आती है। इस तरीके के लोग हमेशा आप देखोगे कि लूज क्लोथ्स पहनते हैं because they don't like their body parts, उनको नहीं अच्छा लग रहा है। Whenever they are going to intimate with someone, they are also make sure कि lights off हो। तो इस तरीके से वो बहुत ज़्यादा डिस्कम्फर्ट रहते हैं अपनी बॉडी को लेकर के, और इसी डिस्कम्फर्ट लेवल को जब ये बहुत ज़्यादा लेवल पे पहुंच जाता है तो ये आपका डिसऑर्डर बन जाता है, और इसीलिए इसको नाम दिया गया है क्या, बॉडी डिस्मॉर्फिक डिसऑर्डर। ठीक है, चलिए यहाँ पर Karan Johar ने एक साक्षात्कार में बोला है कि मैं इस बॉडी dysmorphia डिसऑर्डर से आजीवन तक संघर्ष करूंगा, क्योंकि उनके माइंड में 24/7 ये रहता है कि वो अच्छे नहीं लग रहे हैं या फिर वो अच्छे नहीं हैं। उन्होंने पत्रकार फेर डिसूजा के समझ अपनी असहजता के बारे में बात करते हुए बोला कि मेरा जो मानसिक स्वास्थ्य है इसके कारण बहुत ही ज़्यादा मैं परेशान रहता हूँ और मेरा मानसिक स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहता है। उन्होंने बताया कि मुझे बॉडी dysmorphia है, मुझे पूल में उतरने में भी शर्म आती है, क्योंकि ऑफ कोर्स जब पूल में जनरली लोग जाते हैं तो नॉर्मल अपने टाइट क्लोथ्स पहनते हैं या फिर अपना जो ऊपर बॉडी पार्ट का जो क्लोथ्स है उसको हटा देते हैं। तो यहाँ पर उन्होंने बोला कि इसीलिए मैं पूल्स में जाना पसंद नहीं करता हूँ, मैं इसलिए हमेशा लूज क्लोथ्स पहनता हूँ। जब मैं घर में रात में सोता हूँ तो I make sure कि all lights are switch off, कोई भी लाइट ऑन नहीं होनी चाहिए। मैं अपने आप को शीशे में भी नहीं देखता हूँ। ये इस लेवल का डिसऑर्डर हो जाता है कि आप अपने आप को मिरर में नहीं देख पाते हो, क्योंकि आपको लगता है कि मेरा फेस अच्छा नहीं है, मेरी नाक अच्छी नहीं है, मेरे हेयर्स अच्छे नहीं है, मेरा बॉडी टाइप अच्छा नहीं है, आपको कुछ भी अच्छा नहीं लगता है अपनी बॉडी में। एंड फाइनली आप सोचते हो कि मैं इस बॉडी को एंड कर दूं या फिर मैं सुसाइड कर लूं। ठीक है, चलिए आगे बात कर लेते हैं बेसिकली ये क्या है। तो बॉडी डिस्मॉर्फिक डिसऑर्डर एक मानसिक स्वास्थ्य समस्या है जिसमें व्यक्ति अपने रूप रंग में खामियों के बारे में चिंता करने में बहुत समय बिताता है। ऐसा नहीं कि नॉर्मल है, अगर आप जनरली जैसे आप कहीं शादी में जा रहे हो एंड आप तैयार हुए, अब आप शीशे के सामने खड़े हो और आप देख रहे हो यार ये शर्ट अच्छी नहीं लग रही है, चलो चेंज कर लेते हैं, दूसरी पहन लेते हैं, ठीक है, ये होता है एक नॉर्मल। दूसरी पहन के आओगे आपको वो अच्छी लगेगी, ठीक है, आप संतुष्ट हो गए अपने आप से कि अभी मैं अच्छा लग रहा हूँ। बट ऐसा होता है इस डिसऑर्डर में कि आपको कोई चीज़ अच्छी नहीं लग रही है, आपने दूसरी शर्ट पहनी उसमें भी आप अपने आप को अच्छा फील नहीं कर रहे, तीसरी, चौथी, पांचवी, आपको कुछ अच्छा ही नहीं लगेगा अपनी बॉडी पे। और जब ये इस लेवल का पहुंच जाता है तो इंसान दैनिक जीवन की जो क्रियाएं हैं उसकी पूरी डिस्टर्ब हो जाती हैं। अब बात आती है इसका ट्रीटमेंट कैसे हो सकता है, क्योंकि ये एक मानसिक डिसऑर्डर है। तो यहाँ पर जो जितने भी आपके साइकाइट्रिस्ट हैं वो आपको पूछते हैं कि कितने टाइम से आप ये फील कर रहे हो, आपकी एज क्या है, और बेसिकली ये जो डिसऑर्डर है ये अक्सर आप देखोगे कि युवाओं में देखने को मिलता है और किशोरों में देखने को मिलता है। जो वयस्क युवा है उनको होती है ये बीमारी, या तो जो किशोर हैं तो किशोरावस्था से ही उनको ये बीमारी हो जाती है, यानी कि 15-16 की एज से उनको ये बीमारी हो जाती है and then end of the life उनको ये डिसऑर्डर बना रहता है। ठीक, तो ये इतना खतरनाक हो सकता है क्योंकि आजकल हम लोग मेंटल हेल्थ पर ध्यान नहीं देते हैं। हम सोचते हैं कि मेंटल हेल्थ नाम की कोई चीज़ ही नहीं थी। आप घर में अपने कहो कि मैं डिप्रेशन में हूँ, आपने एक वीडियो भी देखा होगा कि मैं डिप्रेशन में हूँ, अच्छा ये कौन सी जगह है जहाँ पे आप रह रहे हो, इस तरीके का लोग। तो वो जो चीज़ें हैं ना, अभी भारत में इतना ज़्यादा मतलब उनके बारे में लोगों को जागरूकता नहीं है, वो लोग जानते नहीं है। इसलिए मेरा उद्देश्य ये है कि आप सभी को इन सारी चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए, एज अ स्टूडेंट आपको पता होना चाहिए कि इस तरीके की भी कोई बीमारी होती है। ठीक है, ये खामियां अक्सर दूसरों के लिए ध्यान देने योग्य नहीं होती और ये आपको पता ही नहीं लगेगा उस इंसान को देख करके, और सामने वाले को भी नहीं पता चल पाएगा कि यार सच में इसके अंदर क्या कोई खामी है जो सोच रहा है बार बार कि मेरे बाल अच्छे नहीं है, मेरी शर्ट अच्छी नहीं है, मेरे बूट्स अच्छे नहीं लग रहे हैं। वो तो कपड़े को लेकर के होगा, लेकिन वो अपने बॉडी पार्ट के साथ भी इसी तरीके से बिहेव करते हैं। ठीक, आगे बात करें, ये किसी भी उम्र के लोगों को बीडीडी हो सकता है।
लेकिन ज़्यादातर ये होता है किशोरों और युवाओं को। ये पुरुष और महिला दोनों को ही हो सकता है। अब महिलाओं के लिए आप स्पेशली अटैक मत कर देना कि उनको तो होता ही है, वो तो जन्म से ऐसी होती है, क्योंकि वो जब देखो तब 1 घंटे लगाती हैं सजने में, तो वो उस टाइप का नहीं। अगर आपको कोई बीवी वाकई ऐसी मिल जाएगी ना तो आप पागल हो जाओगे, ठीक है। चलो आगे देख लेते हैं। बीडीडी होने का मतलब यह नहीं है कि आप घमंडी या आत्ममुग्ध हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप खुद को ही देख रहे हो, आप घमंडी हो, या फिर आप खुद को ही 24 घंटे देखते रहते हो या खुद के बारे में ही सोचते रहते हो, बिल्कुल भी नहीं। आप खुद के बारे में इतने नेगेटिव हो जाते हो, उल्टा इसका पॉइंट ये है कि आप अपने आप को देखना ही पसंद नहीं कर रहे हो। यह बहुत परेशान करने वाला हो सकता है और आपके जीवन पर बहुत बड़ा प्रभाव ये डालता है। अब बॉडी डिस्मॉर्फिक डिसऑर्डर का कारण क्या है? देखिए यहाँ पर ये कारण बताए गए हैं कि ये पर्यावरणीय कारण हो सकते हैं इसके, कि जिस तरह के आप इन्वायरमेंट में रह रहे हो, या फिर इसके कुछ मनोवैज्ञानिक या फिर जैविक कारण इसके हो सकते हैं, ठीक है। धमकाना और चिढ़ना, अपर्याप्तता, शर्म, उपहास के डर की भावना ये पैदा हो जाती है उस मनुष्य के अंदर कि वो हमेशा हर टाइम शाई फील करता है लोगों के सामने, उसके अंदर कभी भी लाइफ में कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता है, चाहे वो किसी के साथ बात कर रहा हो, चाहे वो किसी के सामने खड़ा हो, देर ऑलवेज लाइक इस टाइप का। वो हमेशा अपने सर नीचे रखेंगे, वो लोगों से सही से बात नहीं कर पाएंगे, वो लोगों को एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे अपनी चीज़ें। Whenever they are going to like this and this, वो हमेशा ऐसे हो जाएंगे कि मतलब कि मुझे अपने हैंड मूवमेंट नहीं करने हैं, मुझे अपने पैर, वो मतलब हर एक चीज़ को लेकर के कंसर्न रहते हैं कि उनको लगता है कि अगर उन्होंने ऐसा किया है तो ये मेरा बॉडी पार्ट अच्छा नहीं है, उसको मुझे अंदर रखना है। अब जिस मुंह से वो बोल रहे हैं भाई उसको आप कहाँ रख सकते हो, तो वो इसलिए अपना सर झुका करके ऐसे चलते हैं, इस तरीके से रखते हैं, तो ये इतना हद तक खतरनाक होता है। बॉडी डिस्मॉर्फिक डिसऑर्डर के जोखिम का कारक क्या है? देखिए इसका कोई स्पेसिफिक कारण अभी तक कोई नहीं जानता है, लेकिन विशेषज्ञों का कहना है कि हर 100 में से एक व्यक्ति ऐसा होता है जिसको ये डिसऑर्डर होता ही होता है। तो 100 में से एक व्यक्ति ऐसा है जो ये डिसऑर्डर फेस कर रहा होगा इस टाइम पूरे वर्ल्ड में, ठीक है। बीडीडी में योगदान देने वाले कारकों में शामिल क्या क्या चीजें हैं, तो यहाँ पर आप देखोगे कि मानसिक विकार, पारिवारिक इतिहास यहाँ पर बहुत ज़्यादा मायने रखता है कि आपके घर में किस तरीके की चीज़ें रही हैं। कहीं आपके घर में जैसे होता नहीं कि रिश्तेदार आ जाते हैं, अरे गिल्लू तू तो बहुत मोटा हो गया है, थोड़ा पतला हो जा, कम खाया कर, तो ये वाली जो चीज़ें होती है ना, अगर बचपन से उस बच्चे को ये फील कराया जा रहा है या फिर उसको ये बताया जा रहा है, तब ये चीज़ें उसके मन में विकार पैदा कर देती है और ये इतने लेवल तक बढ़ जाता है कि वो चाहे फ्यूचर में अपना वेट लॉस भी कर ले तब भी वो खुद को सुरक्षित महसूस नहीं करता है। यहाँ तक कि उसके मन में ये बातें आती हैं कि मैं सुसाइड कर लूँ, ठीक है। तो ये इस तरीके से हो सकता है। मस्तिष्क रसायनों का असामान्य स्तर, आपका जो हार्मोन लेवल है वो बिगड़ जाए, कुछ उसका लेवल अलग हो जाए, तब ये चीज़ें हो सकती है। व्यक्तित्व प्रकार, आपका व्यक्तित्व ही ऐसा है, जीवन के अनुभव कुछ उसे इस तरीके से बना देते हैं। जैसे होता है ना कि कुछ रिश्तेदार होते हैं, उंगली करने वाले, तो ऐसा हो सकता है, ठीक है। बीडीडी के लक्षणों में क्या क्या शामिल है? अच्छा, कैसे पता चलेगा कि इस व्यक्ति को ये बीमारी है, ये डिसऑर्डर है? देखिए, लगातार अपने आप को आईने में देखते रहना। वो मैंने बताया ना कि वो खुशी से आईना नहीं देखा। अभी आप कहोगे मैम आपने तो बोला वो आईना देखना पसंद नहीं करते हैं, उनको बिल्कुल भी आईना देखना पॉजिटिव वे में पसंद नहीं होता है। जब भी वो किसी के लिए कहीं जा रहे हैं या तैयार हो रहे हैं तो वो आईना में कंटिन्यू ही देखेंगे कि मैं ठीक हूँ या नहीं हूँ। तो इस तरीके का उनको दिक्कत होती है। दिन में 10 बार ये ना वीडियो भेज देना उनको जो इस तरीके का करते हैं, देखो तुमको ये वाला डिसऑर्डर है, ठीक। तो उनको ये होता है कि वो आईना देखते हैं खुद को, मतलब वो कई बार कोशिश करते हैं खुद को कंफर्ट फील कराने की, बट वो हो नहीं पाते हैं। दर्पण से बचना, अगेन ये कॉन्ट्रोडिक्टरी चीजें हैं दोनों। दर्पण से बचना, जहां पर आपकी फोटो वाली चीजें हो रही होंगी, लोगों के साथ खड़े होकर के आपको शीशा देखना होगा साथ में इस तरीके से, तब वो नहीं, वो अकेले में देखेंगे कि मैं ठीक लग रहा हूं या नहीं लग रहा हूं, उसके बाद वो नेवर। अपने शरीर के किसी भी अंग को टोपी, स्कार्फ या मेकअप के नीचे छिपाने की कोशिश करना। जो भी ये सोचते हैं कि अच्छा मैं, या बहुत सारे लोग होते हैं उनको पसंद नहीं, मेरी नेक अच्छी नहीं, तो उसको छुपा देंगे, स्कार्फ लगा लेंगे, टोपी लगा लेंगे, कैप लगा लेंगे, ठीक है। मेकअप बहुत ज़्यादा करने, अगर महिला को अगर कोई अपना पार्ट नहीं पसंद है तो वो यहाँ तक कि मेकअप करेगी, बहुत सारी चीज़ें वो करती हैं। बट मुझे लगता है कि आपकी पर्सनल मेरी जो थिंकिंग है, आप जैसे भी हैं भगवान ने आपको बनाया, and you are beautiful, you are amazing, ऐसा होना चाहिए आपके साथ। जब जिस दिन आप ये सोचोगे ना कि मैं जिस भी बॉडी टाइप में हूँ I am amazing, तो आपके अंदर एक अलग सा कॉन्फिडेंस आ जाएगा और आप कहीं भी किसी भी लेवल पे खड़े होकर के लोगों से बात कर सकते हो, चाहे वो कोई भी इंसान हो। तो ये जो कॉन्फिडेंस है ये अंदर से ही आता है, इस कॉन्फिडेंस को आपको बिल्ड करना पड़ेगा, ये आपकी पर्सनालिटी इन्हेंस करता है। और जो भी ऐसे लोग होते हैं उनकी पर्सनालिटी आप देखो थोड़ी ऐसी लप्पू सी आपको दिखेगी, वही लप्पू सचिन वाली, ठीक है। लगातार व्यवसाय या सजना संवरना, व्यायाम करना कंटिन्यू। कुछ लोग होते हैं उनको लगता है कि मैं कंटिन्यू मतलब ये करता रहूँ, एक्सरसाइज करता रहूँ, तो जो 5-5 घंटे, 4-4 घंटे, 6-6 घंटे एक्सरसाइज कर रहे हैं वो सिर्फ इसलिए कर रहे हैं कि मेरी बॉडी अच्छी दिखने लगे। एक होता है स्वस्थ रहने के लिए, वो अलग चीज़ है। एक ये होता है कि नहीं, जो मतलब फिट भी है और वो तब भी एक्सरसाइज कर रहे हैं। एक फिट रहते हुए फिट एक्सरसाइज करना, उसका मीनिंग अलग होता है। एक होता है कि वो सूख के हड्डी हो गए तब भी वो सोच रहे नहीं नहीं मुझे ये करना है, मेरा कहीं एक इंच, जो पतले भी हो तो उनको भी लगता है कि यार एक इंच इधर निकला, एक इंच उधर लग रहा, वो वाली चीज़ अगर किसी के साथ है, कोई बार बार अपने बाल संवार है इस तरीके, तो उनको ये सारे डिसऑर्डर्स हो सकते हैं। लगातार दूसरों से अपनी तुलना करना, जो कंटिन्यू दूसरों से अपनी तुलना करते रहते हैं उनमें ही आपको चीज़ें देखने को मिलेंगी। साथ ही साथ हमेशा दूसरे लोगों से पूछते रहना कि क्या आप ठीक लग रहे हो। जब दूसरे लोग कहते हैं कि आप अच्छे दिखते हो तो उन पर विश्वास ना करना। भाई साहब ये तो लड़कियों पर बात आ गई है कि कोई भी उनकी तारीफ कर दे तो एक कहेंगी नहीं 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 तुम झूठ बोल रहे हो, और फिर सच बोल दे तो गुस्सा हो जाएंगी, है। तो यहाँ पर ही उनके लिए सामाजिक गतिविधियों से बचना, समाज में वो ज़्यादा लोगों से मिलते नहीं है, घर के बाहर नहीं निकलते हैं, विशेषकर दिन के समय नहीं निकलते।
अपने स्वरूप के बारे में कई स्वास्थ्य सेवा प्रदाताओं से वो परामर्श लेते हैं, अनावश्यक प्लास्टिक सर्जरी करवाते रहते हैं, अपनी त्वचा को उंगलियों या चिमटी से नोचते रहते हैं, चिंतित, उदास और शर्मिंदा महसूस करते हैं और आत्महत्या के बारे तक में सोचते हैं। तो उनको ये डिसऑर्डर फाइनली है। आगे बात करते हैं इस डिसऑर्डर का इलाज कैसे किया जा सकता है। देखिए, इसका कोई विशिष्ट उपचार नहीं है। डॉक्टर क्या पूछेगा, सबसे पहले ये पूछेगा आपको ये समस्या कब से चल रही है। इसके बाद पूछेगा आपकी आयु कितनी है, आपका जो स्वास्थ्य गतिविधि है वो कैसी चल रही है और आपका चिकित्सा इतिहास कि आप कैसी दवाइयाँ खाते थे, क्या करते थे, ये सारी चीज़ें। विशिष्ट दवाओं और प्रक्रियाओं या उपचारों के प्रति वो आपकी सहनशीलता भी चेक करेगा कि आपके अंदर कितना सहनशीलता है, मतलब आप बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाते हो जल्दी से या आपको बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन होता रहा है, ये सारी चीज़ें देखा। इनको लेकर के वो आपको कुछ मेडिटेशन की चीज़ें बताएगा, कुछ लोगों के मिलने, जो फ्रेंड सर्कल आपको पसंद है उनसे आप मिलिए, उनसे आप बातें करिए, ठीक है, पॉजिटिव वे में चीज़ें करिए। और आपको कुछ हार्मोनल जो दवाइयाँ होती हैं, सोने की जो दवाइयाँ होती हैं, वो बेसिकली आपको देगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आप हील कर पाएँ, ठीक है। विकार के दौरान की अपेक्षाएं आपसे पूछेगा कि उस दौरान आप क्या अपेक्षा रखते हो, यानी कि अगर आपको शीशे में आप पसंद नहीं आ रहे हो, यदि आप किसी से बात करने में असहज महसूस करें तो उस दौरान आपके माइंड में क्या होता है वो उसको जानने की कोशिश करेगा, ठीक है। आपकी देखभाल में शामिल स्वास्थ्य सेवा जो प्रदाताएं हैं उनकी राय लेगा, आपकी राय लेगा, आपकी पसंद नापसंद के बारे में पूछेगा, जो भी दवाएं होती है वो इसमें शामिल करेगा। और सबसे अच्छा उपचार है संभव दोनों का संयोजन करना, ये दोनों ही चीज़ें आपके उपचार में मिला देगा, यानी कि आपकी राय क्या है प्लस आप चाहते क्या है और उसी अकॉर्डिंग से डॉक्टर क्या है, दोनों चीज़ों को सम्मिलित करके आपको एक बेहतर उपचार दे सकता है, ठीक है। वो कहेगा आपसे कि आप जो संज्ञान व्यवहार चिकित्सा होती है आपको सबसे प्रभावी है चिकित्सा आपकी बातचीत करना, कि अगर कोई भी आपको दिक्कत है, इस तरीके का डिसऑर्डर है, तो वहाँ पे सबसे अच्छा ये होता है कि आप क्या करिए, लोगों से बात करिए। जब आप बात करेंगे, यदि आपके माइंड में कोई लेयर सेट है तो वो खत्म हो सकती है और ये आपका जो यहाँ पर जो प्रॉब्लम्स है वो खत्म हो जाएगी, ठीक है। सीबीटी में आप नकारात्मक विचारों और विचार पैटर्न को सकारात्मक विचारों से बदलने के लिए कार्य करते हैं और यही मैंने बोला कि अगर आप कोई नेगेटिव सोच रहे हैं चीज़ें तो उसको आप सही पैटर्न में सोच सकते हैं, ठीक है। चयनात्मक सेरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर के रूप में जानी जाने वाली एंटी डिप्रेशन दवाएं आमतौर पर बीडीडी के लिए सबसे अच्छा काम करती हैं और उनको इस तरह की दवाएं भी दी जाती हैं ताकि वो जल्दी से ये जो रोग है उससे बाहर आ सके। तो जैसे मैंने बताया कि अब इतना वीडियो देख करके आपके माइंड में किसका किसका नाम आ रहा है उसको यहाँ पर नीचे बता देना कि भाई तुमको ये वाला बीमारी है, जाओ जा करके देखो, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। I hope आपको ये क्लास समझ में आई होगी, पता चला होगा क्या बीमारी थी और इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.